नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण चार राशि वालों का सूर्य के समान चमकाएगा जीवन। मान पद प्रतिष्ठा के साथ यह पाएंगे अपार धन। साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में घटित होने जा रहा है। वैसे सूर्य ग्रहण एक खगोलीय घटना जरूर है, लेकिन भारत में इसका धार्मिक और ज्योतिषीय बहुत अधिक महत्व माना गया है। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार सूर्य ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। इस घटना का मानव जीवन पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों तरह का प्रभाव पड़ता है। साल 2023 का यह पहला सूर्य ग्रहण गुरुवार 20 अप्रैल को लगने जा रहा है, जो एक खग्रास सूर्य ग्रहण होगा। यह मेष राशि में लगने जा रहा है, जो करीब 5 घंटे 24 मिनट तक रहेगा। सूर्य ग्रहण के बाद शुभ ग्रह गुरु का राशि परिवर्तन होगा, जो सूर्य ग्रहण के प्रतिकूल प्रभाव को कम कर देगा। लेकिन इन सब का प्रभाव चार राशियों पर सबसे अधिक दिखाई देगा। इन चार राशियों को यह ग्रहण और आसपास के समय होने वाला ग्रहों का गोचर लाभान्वित करेगा। ऐसा समय जीवन में बार बार नहीं आता। क्या आपकी राशि भी इनमें शामिल है? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, लेकिन सबसे पहले कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव जरूर लिखें। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में होंगे और सूर्य ग्रहण से बस 2 दिन बाद गुरु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। ऐसे में साल का यह पहला सूर्य ग्रहण ज्योतिषीय दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। सूर्य ग्रहण की शुरुआत 20 अप्रैल को सुबह 7:05 पर होगी। सूर्य ग्रहण का खग्रास सुबह 8:07 पर होगा। सूर्य ग्रहण का मध्य यानी कि परम ग्रास सुबह 9:47 पर होगा और ग्रहण की समाप्ति दोपहर 12:29 पर होगी। सूर्य ग्रहण की कुल अवधि 5 घंटे 24 मिनट तक होगी। ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि सूर्य ग्रहण के आने के बाद धरती से जुड़ी आपदाएं आती हैं, तो चंद्र ग्रहण के दौरान समुद्री आपदाएं, पानी से संबंधित आपदाएं अधिक आती हैं। समुद्र के जल के भीतर भी तूफान आते हैं। लेकिन इस बार का ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। यह ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Singapore, Thailand, Antarctica, Australia, Vietnam और दक्षिण प्रशांत महासागर क्षेत्र के कई देशों में दिखाई देगा। भारत में दिखाई न देने के कारण इसका सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा।
लेकिन हर खगोलीय घटना का मानव जीवन पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों तरह का प्रभाव पड़ता है। 12 राशियों पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, तो सावधानी बरतनी होगी। ग्रहण काल के दौरान धार्मिक कार्य, पूजा पाठ नहीं किए जाते। ग्रहण के दौरान मंदिरों के पट भी बंद रहते हैं। गर्भवती महिलाओं के साथ रोगियों को भी विशेष सावधानी सूर्य ग्रहण के दौरान रखनी होती है। इतना लंबा सूर्य ग्रहण और उस पर भी सूर्य का अपनी राशि मेष में होना वैश्विक राजनीति में उथल पुथल मचा सकता है। सूर्य ग्रहण का मेष राशि पर सबसे ज्यादा प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। इस राशि के लोगों को स्वास्थ्य के प्रति अधिक सजग रहना होगा, साथ ही जोखिम वाले काम से भी बचना होगा, नहीं तो कष्ट मिल सकते हैं। मेष राशि के स्वामी ग्रह मंगल देव हैं और अभी आपकी राशि में सूर्य, चंद्र, बुध और राहु जैसे ग्रहों की युति बन रही है। ऐसे में आपको मानसिक स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा। अनावश्यक तनाव से बचने के लिए प्रयत्न करना होगा। आपको आर्थिक मामलों और करियर के मामलों में भी सूर्य ग्रहण के बाद उलझनों का सामना करना पड़ेगा। अधिकारियों के साथ अपेक्षित प्रमोशन और लाभ नहीं मिलने से मानसिक तकलीफ महसूस कर सकते हैं, लेकिन आपकी राशि में गुरु आ जाने से आपको कुछ राहत भी मिलेगी और जीवन में संतुलन बनाने में कामयाब होंगे। ज्योतिष में माना जाता है कि सूर्य ग्रहण के समय कुछ खास बातों का ख्याल रखा जाए तो ग्रहण घर, परिवार और व्यक्ति के स्वयं के जीवन को कुछ खासा प्रभावित नहीं करता। मेष राशि के जातक भगवान शिव जी की आराधना करें तो दुष्प्रभाव में कमी आ जाएगी। सूर्य ग्रहण के कारण और भी कुछ राशियां ऐसी हैं जिन्हें इस अवधि में लाभ मिलेगा, तो कुछ राशियों को हानि का सामना करना पड़ सकता है। ज्योतिष विद्वानों के अनुसार ग्रहण का सकारात्मक प्रभाव चार राशियों पर सर्वाधिक पड़ेगा। इस अवधि में इन राशियों को धन लाभ, पदोन्नति और नौकरी में सफलता मिल सकती है। सूर्य के समान चमकेगा आपका भाग्य। तो जानते हैं चार राशियां कौन कौन सी हैं। राशि बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण से लाभान्वित होने वाली पहली खुशकिस्मत राशि है वृषभ राशि। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से वृषभ राशि वालों की आमदनी में वृद्धि होगी। विदेशी धन मिलने के योग बनेंगे। जीवन साथी के माध्यम से भी धन लाभ हो सकता है। कह नहीं सकते पर एक से ज्यादा माध्यमों से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो किसी अंशकालीन व्यापार में भी हाथ आजमा सकते हैं, जो आपकी आमदनी में बढ़ोतरी दर्ज करने में महत्वपूर्ण साबित होगा।
यह समय आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। आपके मन में प्यार और रोमांच के फूल खिलेंगे। चारों तरफ का माहौल सकारात्मक नजर आएगा। नौकरी में बदलाव करने का विचार कर रहे हैं तो आप सफल होंगे। रोजगार की तलाश कर रहे लोगों को शुभ समाचार मिलेंगे। आर्थिक स्थिति पहले से बहुत बेहतर होगी। बचत करने में सफल रहेंगे। आपकी सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। सरकारी संगठन या सरकारी परियोजनाओं के लिए अगर आप कोई काम करते हैं तो बेहद सावधानी से करें। बाईं आंख या पैर में चोट लगने की आशंका होगी, संभल कर रहें। यह समय स्वास्थ्य के लिए ध्यान देने योग्य होगा, क्योंकि जरूरत से ज्यादा काम करना आपको थकान और कमजोरी का अनुभव कराएगा, जिससे आप बीमार हो सकते हैं। लेकिन चिंता की कोई बात नहीं, आपकी योजनाओं में गति बनी रहेगी और आपको उनका उचित परिणाम प्राप्त होगा। परिणामों में वृद्धि पाने के लिए ग्रहण और आसपास के समय में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। इस समय की दूसरी भाग्यशाली राशि है मिथुन राशि। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से मिथुन राशि के जातकों को बड़े धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं। अटका हुआ, कहीं फंसा हुआ धन वापस मिल सकता है। वैवाहिक जातकों के लिए संतान प्राप्ति के योग हैं। कोर्ट कचहरी में विजय मिलेगी। विरोधियों को मात दे पाएंगे। आपको राजनीतिक लाभ होगा। व्यावसायिक सफलता मिलेगी। साथ ही मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। ग्रहण के 2 दिन के बाद देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे और मेष राशि में गोचर करेंगे। यह गोचर अस्त अवस्था में होगा। देवगुरु बृहस्पति आपकी आमदनी में चौतरफा वृद्धि के योग बनाएंगे। इस दौरान संतान सुख और सुखद समाचार की प्राप्ति हो सकती है। आपको अपने करियर में भी सफलता मिलने के योग बनेंगे। इसी समय में आपके वेतन में वृद्धि के भी संकेत मिल रहे हैं। इस दौरान अगर आपके कोई दोस्त या रिश्तेदार बैंक से कर्ज लेते हैं तो आप उनके जमानतदार या गारंटर नहीं बने। दूसरों के लिए अनावश्यक जिम्मेदारी लेना आपको दिक्कत में डाल सकता है। इस दौरान अपने काम से काम रखें और मिलने वाले शुभ परिणामों में सुविधा बढ़ाने के लिए शिव पंचाक्षर स्तोत्र का प्रतिदिन पाठ करें। दोस्तों, अगली खुशकिस्मत राशि है तुला राशि। तुला राशि के लोगों को इस ग्रहण से बहुत बड़ा फायदा पहुंच सकता है। देवगुरु बृहस्पति आपके सप्तम भाव में प्रवेश करने वाले हैं। यह गुरु का गोचर आपके जीवन में अनेक प्रकार की सफलताएं प्रदान करेगा। आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। व्यापार में भी उन्नति होने के योग बनेंगे। लाखों करोड़ों का धन पाने के योग है। जीवन साथी से अनबन होने में भी अब कमी आएगी और आप अच्छे निर्णय लेकर अपने जीवन में तरक्की कर पाएंगे। जो कुछ गुरुजनों से या पता समान लोगों से कहा सुनी या मतभेद चल रहे हैं, वे सब दूर हो जाएंगे और स्वास्थ्य समस्याओं में भी कमी आ जाएगी। आप अपने सुखों की प्राप्ति के लिए खर्च करते हुए नजर आएंगे। खर्चे के साथ ही उत्तम धन लाभ के भी योग बनेंगे। अचानक से धन प्राप्ति हो सकती है। किसी तरह की पैतृक संपत्ति या विरासत मिलने की भी संभावना होगी। केवल वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, नुकसान संभव है। इस समय काल में परिवार के लोगों के बीच प्रेम बना रहेगा। जो छोटी मोटी समस्याएं या वाद विवाद चल रहे थे उनमें भी कमी आएगी। शुभ फल पाने के लिए गुरुवार के दिन पीले वस्त्र पहने, व्रत रखें, देवगुरु बृहस्पति की पूजा करें, केले की जड़ की पूजा करें। दोस्तों, अगली खुशकिस्मत राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों को सूर्य ग्रहण के प्रभाव से भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। इस समय भाग्य आप पर मुस्कुरा रहा होगा। अगर आप व्यापारी हैं तो मुनाफा होगा। नौकरी पेशा करने वाले जातकों को वेतन में वृद्धि के साथ तरक्की भी मिल सकती है। सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। जिस काम में हाथ डालेंगे सफलता हासिल करेंगे। तो नए काम में अगर हाथ आजमाना चाहते हैं तो यह समय बिल्कुल ठीक रहेगा। वैवाहिक जीवन सुखद रहेगा, उसमें कोई कमी नहीं आएगी। धनु राशि के विद्यार्थियों को पढ़ाई में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है। साथ ही गर्भवती महिलाओं को इस दौरान बेहद सतर्कता बरतनी होगी। ग्रहण या ग्रहण से संबंधित कोई वीडियो भी देखना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। बेहतर है कि श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। तो साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण और अन्य ग्रहों के गोचर मिलकर इन चार राशि वालों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आ रहे हैं। जीवन में बड़े सकारात्मक बदलाव लेकर आ रहे हैं। सूर्य की तरह इनका भाग्य चमकने जा रहा है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव जरूर लिखें। वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।